मेरे सभी शिक्षक साथियों को नवीन शैक्षणिक सत्र 2024-25 की हार्दिक शुभकामनाएँ। जैसे कि हमें पता है कि 18 जून 2024 से छात्रों के लिए नवीन शैक्षणिक सत्र प्रारंभ हो जाएगा। वैसे तो शिक्षकों के लिए जो नवीन शैक्षणिक सत्र है 1 जून से प्रारंभ हो चुका है, जिसमें 1 जून से 17 जून के मध्य हमें शाला संचालन से संबंधित जो आवश्यक तैयारियाँ हैं, जैसे कि शाला की साफ सफाई, नामांकन हेतु सर्वे कार्य करना, इस प्रकार के सभी कार्यों के लिए 1 से 17 जून 2024 के मध्य हमें कार्य करना था। अब जैसे कि प्रतिवर्ष नवीन शैक्षणिक सत्र में स्कूल चले हम अभियान हमारे द्वारा चलाया जाता है, जिसमें हम सर्वे कार्य करते हैं, प्रवेश उत्सव मनाते हैं, इस प्रकार के तमाम जो कार्य हैं वो स्कूल चले हम अभियान के अंतर्गत हम करते हैं। अब इस वर्ष भी स्कूल चले हम अभियान के अंतर्गत एक नवीन कार्यक्रम इसमें दिया गया है और इस संबंध में जो आदेश है वो स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा 10 जून 2024 को जारी किया गया, जिसमें स्कूल चले हम अभियान अंतर्गत प्रवेश उत्सव कार्यक्रम 2024 के संबंध में दिशा निर्देश दिए गए हैं, जिसमें बताया गया कि 18 से 20 जून 2024 के मध्य जो स्कूल चले हम अभियान है वो चलाया जाएगा, जिसमें जो गणमान्य नागरिक हैं या फिर जिनके द्वारा कोई विशेष उपलब्धि हासिल की गई है, वे सभी व्यक्ति अपना जो पंजीयन है एजुकेशन पोर्टल पर लिंक के माध्यम से करेंगे और शाला में पहुंचकर वे छात्रों को मोटिवेशन जो स्पीच है वो देंगे कि उनके द्वारा कौन-कौन सी उपलब्धि हासिल की गई है। इस संबंध में हम देखें तो विस्तृत निर्देश इसमें दिए गए हैं, जिसमें बताया गया कि कौन-कौन इसमें सहभागिता दे सकते हैं। साथ ही इसमें बताया गया कि जो भी शाला में बच्चों से संपर्क करने के लिए आएँगे वे चाहें तो भेंट स्वरूप जो गिफ्ट है वो भी छात्रों को या फिर शाला को दे सकते हैं। आइए देखते हैं कि स्कूल चले हम अभियान के अंतर्गत जो प्रेरक का रजिस्ट्रेशन है वो किस प्रकार से हम कर सकते हैं। चूँकि इस संबंध में बताया गया है कि इसका व्यापक प्रचार प्रसार हमें करना है, तो शिक्षक साथी इसका व्यापक प्रचार प्रसार कर लें और अधिक से अधिक पंजीयन प्रेरक के जो हैं वो एजुकेशन पोर्टल के माध्यम से हो जाएँ और जो प्रेरक हैं वे अपनी उपलब्धियों के साथ में छात्रों के मध्य उपस्थित हों। आइए देखते हैं कि प्रेरक का जो पंजीयन है वो किस प्रकार से होगा। तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें किसी भी ब्राउजर में एजुकेशन पोर्टल ओपन कर लेना है। एजुकेशन पोर्टल ओपन करने के लिए एड्रेस बार में टाइप करना है education portal dot M P dot G O V dot in. इतना टाइप करके हमें सर्च कर लेना है। जैसे हम सर्च करेंगे हम एजुकेशन पोर्टल के होम पेज पर आ जाएँगे, जहां होम पेज पर ही आप देखेंगे कि प्रेरक पंजीयन का एक ऑप्शन इसमें दिया गया है। आप देख सकते हैं स्कूल चले हम अभियान 2024-25 हेतु पंजीयन करने के लिए यहाँ क्लिक करें। तो हमें पंजीयन करने के लिए सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो थोड़ी प्रोसेस होगी और एक नया पेज हमारे सामने आ जाएगा, जहाँ पर आप देखेंगे कि अभी तक कुल कितने पंजीयन हुए हैं वो सभी कुछ डिटेल इसमें दी गई है। हम देख लेते हैं कि पंजीयन कैसे करना है। तो इसमें आप देखेंगे कि प्रेरक पंजीयन का पहला ऑप्शन दिया गया है और दूसरा जो ऑप्शन इसमें दिया गया है रजिस्ट्रेशन डाउनलोड करने का, अर्थात जब हमारा पंजीयन हो जाएगा इसके उपरांत हम अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से जो रजिस्ट्रेशन है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और जो रजिस्ट्रेशन है हम चाहें तो अपनी जो शाला है वहाँ पर ले जाकर वहाँ की जो संस्था प्रमुख है उन्हें बता सकते हैं कि हमारे द्वारा रजिस्ट्रेशन किया गया है और आज हमारा संबंधित आपकी जो शाला है इसमें लेक्चर है। तो सबसे पहले हमें रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन कोई भी कर सकता है, शिक्षक स्वयं अपना भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, वो जिस स्कूल में जाना चाहते हैं, बशर्ते उनके पास में अपनी उपलब्धि बताने के लिए रहे कि आपके द्वारा कौन सी उपलब्धि हासिल की गई है। इस प्रकार से ग्राम के कोई भी व्यक्ति जिनके द्वारा विशेष कोई उपलब्धि हासिल की गई हो, वे अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो हमें सिंपली प्रेरक पंजीयन करें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक नया पेज हमारे सामने आएगा, जहां हमें दोनों बॉक्सों में अपना मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर आपका चालू है वो मोबाइल नंबर इसमें फिल करना है, जिसमें ओटीपी प्राप्त होगा। ओटीपी प्राप्त करने के लिए सिंपली दोनों बॉक्सों में हमने अपना मोबाइल नंबर फिल कर दिया है, जो कैप्चा कोड दिया गया है इसे सेम फिल कर दिया। इसके उपरांत ओटीपी प्राप्त करें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, जिसमें मैसेज भी आप देख सकते हैं कि दर्ज मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेज दिया गया है। अब आपको ओके कर देना है और आपके मोबाइल में जो ओटीपी आया है वो आपको इस बॉक्स में फिल करना होगा। ओटीपी फिल कर देने के बाद में सिंपली सबमिट ओटीपी इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो अब एक नया पेज हमारे सामने आएगा, जहां हमें अपनी जो डिटेल है वो फिल करना होगा और बताना होगा कि हमें किस शाला में लेक्चर के लिए पहुंचना है, अपनी जो जानकारी है उसे साझा करने के लिए किस शाला में पहुंचना है। तो सबसे पहले तो आपको अपना जो नाम है वो यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में जो आपका मोबाइल नंबर है वो आपको फ्रीज मिलेगा। आपको जेंडर जो लिंग है आपका इसका चयन करना है। इसके बाद में आपका जो पता है वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। एड्रेस फिल करने के बाद में आपको जो जिला है आपका इसका चयन करना होगा। इसके बाद में आपका जो विकासखंड है इसका चयन कर लें और इसके बाद में आप देखेंगे कि इसमें एज का जो डिटेल है वो भी आपको इसमें फिल करना होगा। एज किस एज के आप हैं वो यहाँ पर आप फिल कर दें। एज फिल कर देने के बाद में यदि आपके पास में अपना ईमेल आईडी है तो वो भी आप इसमें फिल कर सकते हैं। ईमेल आईडी फिल कर देने के बाद में शैक्षणिक योग्यता, आपकी जो शैक्षणिक योग्यता है कहाँ तक है वो आप इसमें फिल करें और आप वर्तमान में आपका व्यवसाय क्या है वो आप यहाँ पर आपको बताना होगा कि आप शासकीय सेवक हैं या फिर अधिवक्ता हैं, इंजीनियर हैं, छात्र हैं, जो भी आप हों वो आप यहाँ पर अपना जो व्यवसाय है वो बता सकते हैं। तो इस प्रकार से जो हमारी पर्सनल डिटेल है पहले पार्ट में हमने कंप्लीट कर लिया। इसके बाद में शाला का चयन करें। अब यहाँ पर आपको जिस शाला में जाना हो उस शाला का चयन करना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जिले का चयन करना है।
इसके बाद में स्थानीय निकाय जो है आपका वो फिल कर दें। जनपद पंचायत, नगर पालिका, किस क्षेत्र में आप जाना चाह रहे हैं तो वो आपको यहाँ पर जो निकाय है इसका चयन आपको करना होगा। निकाय का चयन कर लेने के उपरांत अब आपको यहाँ से जो आपकी ग्राम पंचायत है वो सिलेक्ट करना होगा और ग्राम पंचायत या जोन सिलेक्ट कर लेने के बाद में अब आपको शाला का चयन करना होगा कि किस शाला में आपको अपना लेक्चर या फिर अपनी उपलब्धि बताने के लिए छात्रों के मध्य जाना है। तो हम यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शालाएँ जो हैं वो प्रदर्शित हो रही हैं, तो इनमें से कोई भी शाला आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हम एक शाला का चयन कर लेते हैं। अब इसके बाद में आप देखेंगे कि थर्ड पार्ट इसमें दिया गया है सह अकादमिक सहयोग का चयन करें। तो आप किस प्रकार से इसमें सहयोग करना चाह रहे हैं उसका चयन आपको इसमें करना होगा। इसमें बताना चाहेंगे कि आप एक से अधिक ऑप्शनों का चयन कर सकते हैं। जैसे हम स्कूल चलें हम में सहयोग करना चाह रहे हैं तो पहले ऑप्शन का चयन कर लेते हैं। इसके बाद में खेलकूद या क्रियाकलाप जो है इसमें आप सहयोग करना चाह रहे हैं तो इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि आठ ऑप्शन दिए गए हैं, एक से अधिक ऑप्शनों का चयन आप कर सकते हैं। यदि एक ही ऑप्शन का आपको चयन करना हो तो एक ऑप्शन आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसमें आगे पूछा गया है कि क्या आपके द्वारा चयनित शाला में अध्ययन किया है, क्या आपने अध्ययन किया है यहाँ पर? यदि अध्ययन किया हो तो आप हाँ पर सेलेक्ट करें और यदि नहीं किया है तब आप नहीं का चयन कर सकते हैं। और यदि आपने हाँ का चयन किया है तो किस वर्ष में आपने यहाँ पर संबंधित जो शाला है इसमें अध्ययन किया है उस सन को यहाँ पर फिल करना होगा। और इसके बाद में किस कक्षा में अध्ययन किया था वो कक्षा आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना होगा। तो जैसे हम यहाँ पर कक्षा सेलेक्ट कर लेते हैं और इतनी जानकारी फिल कर देने के बाद में एक बार आपको फॉर्म को अच्छे से चेक कर लेना है। सभी जानकारी सही होने पर आपको पंजीयन को सुरक्षित करें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सक्सेस का मैसेज आ जाएगा। Registration detail have been saved successfully, आपको ओके कर देना है। अब आप अपना जो पंजीयन है इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको होम पेज पर जाना होगा। होम पेज पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जैसे क्लिक करें, इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार से पेज आएगा। अब आप registration डाउनलोड करें, इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपना जो registration है इसे डाउनलोड कर सकते हैं। registration डाउनलोड करने के लिए आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आपने registration करते समय फिल किया था वो मोबाइल नंबर दोनों बॉक्सों में फिल करना होगा। जो कैप्चा कोड दिया गया है इसे फिल करके ओटीपी प्राप्त करें, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो हमने डिटेल फिल कर दिया है, सिंपली ओटीपी प्राप्त करें इस ऑप्शन पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसे हमें नेक्स्ट पेज पर फिल करना होगा। तो हम यहाँ पर ओटीपी जो आया है हमारे मोबाइल में इसे फिल कर देते हैं और इसके उपरांत सबमिट ओटीपी इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम ओटीपी को सबमिट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा registration है वो ओपन हो चुका है। अब आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आप देखेंगे कि नीचे प्रिंट का ऑप्शन दिया गया है, सिंपली आपको प्रिंट पर क्लिक करना है। प्रिंट पर क्लिक करने के उपरांत यदि आपके सिस्टम में कोई प्रिंटर इंस्टॉल हो तो आप सीधे प्रिंट कर सकते हैं या फिर इसे पीडीएफ फॉर्मेट में भी सेव कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम इसे पीडीएफ फॉर्मेट में सेव कर लेते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं। तो हमने अपना जो registration है इसे सेव कर लिया है पीडीएफ फॉर्मेट में। तो इस प्रकार से स्कूल चले हम अभियान के अंतर्गत जो प्रेरक हैं वे अपना registration बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। साथ ही इसमें बताना चाहेंगे कि इसकी जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यदि आप एजुकेशन पोर्टल ओपन नहीं कर पा रहे हैं तो सीधे लिंक पर क्लिक करके आप अपना registration कर सकते हैं। तो आशा है प्रेरक पंजीयन से संबंधित जो जानकारी दी गई है आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की विभागीय जानकारियों के साथ में अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।